खटीक साहब को लेकर के जो नाराज़गी की खबरें हैं, अ, वो क्या है, आखिर क्यों इस्तीफा देना पड़ा उनको? उनका कहना है कि तवज्जो की दरकार रहती है लेकिन तवज्जो उनको मिलती नहीं है सरकार में।
दरअसल दरअसल अविनाश जी, मैं वहाँ था नहीं और मेरी वार्ता भी हुई नहीं है इस विषय में, जाके वार्ता करेंगे।
मुख्यमंत्री।
और अब किन परिस्थितियों में ऐसा हुआ है, मुझे आदरणीय योगी जी बहुत सुलझे हुए धार्मिक के साथ साथ और मठाधीश भी हैं और आज मुख्यमंत्री भी हैं। आप देख रहे हैं तो उन्होंने पाँच साल उन्हीं के कारण उत्तर प्रदेश में आदरणीय मोदी जी और उनके कारण रिपीट हुई है सरकार, तो इसलिए हम सबको उनका सहयोग करना चाहिए, साथ देना चाहिए।
आखिरी चीज़ सर, आपकी भी तलखियाँ नाराज़गी की खबरें आई थी, तो मतलब ये क्या है? एक तरफ मतलब आप इसको किस तरह से देखते हैं, आखिर कैसे मान मनोबल हुआ या कैसे आप माने या कैसे सब कुछ नॉर्मल हुआ, क्या वो खबरें सही थी कि नहीं थी?
देखिए देखिए मैं खबरें बिल्कुल सत्य थी आपकी, मैं कहीं झूठ नहीं बोलता हूँ, जो कहता हूँ उसे कभी पीछे नहीं हटाऊँ। और मैंने जो कहा है प्रमाण के साथ कहा है और मैंने कभी इस विषय में वो नहीं कहा कि साहब मैं अपने शब्दों को वापस ले रहा हूँ। लेकिन परिवार में मैंने बताया कभी कभी कुछ गलतफहमियाँ और गलतियाँ हो जाती हैं, उनको फिर सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो भूला नहीं कहा जाता।
तो सर गलती, गलती किससे हुई थी?
परिवार की बात है। अब गलती हो गई जिससे भी होनी थी, वो बाद में उनको पछताना पड़ा और ठीक नहीं हुआ। और चूँकि हमारे यहाँ भी बाहर से आने वाले लोगों को ज़्यादा नवाजा जा रहा है, इस कारण मैंने कहा था कि अपने कार्यकर्ता जो तपस्या कर रहे हैं उनको आप सम्मान नहीं दोगे तो इससे नुकसान होगा। और ये बाहरी तो कहीं भी घुस जाते हैं, क्योंकि सपा आ जाएगी सपा में घुस जाएंगे, बसपा आएगी बसपा में घुस जाएंगे। चौदह साल भारतीय जनता पार्टी का ऐसा समय था कि कोई उत्तर प्रदेश में आने को तैयार नहीं था। मुझे प्रदेश संगठन मंत्री से, प्रदेश महामंत्री से, प्रदेश उपाध्यक्ष पद से, इतने बड़े पद से मुझे जिलाध्यक्ष बनाया गया। मैंने जिलाध्यक्ष भी स्वीकार किया। मैं और योगी जी दोनों वहाँ हिंदू मुसलमान का झगड़ा कराया मुलायम सिंह जी ने, वहाँ हम छः महीने हम लोग गिरफ्तार रहे। तो ऐसी स्थिति में हमने काम किया है पार्टी के, पार्टी के हित में, राष्ट्र के हित में काम किया है। जब क्योंकि पार्टी बचेगी तब राष्ट्र बचेगा, हम तो ये सोच के भी चलते हैं। क्योंकि अगर पार्टी में हम जैसे लोग अगर कदावर लोग ना होते और डिवोटी लोग ना होते तो आज पार्टी देश में न होती। तो इसलिए ऐसे जैसे पानी का जहाज है, पानी का जहाज चार हिस्से में बांटो तो तीन हिस्से पानी में और एक हिस्से ऊपर है। हम लोग पानी के जहाज में डूबे हुए हिस्से का मान के चलिए, क्योंकि हिंदुस्तान की राष्ट्रवाद की सोच, हिंदुस्तान की तरक्की में हम लोगों का योगदान, ये सोच, हमारी भावना, हमारा कार्यकर्ता सोने से तपा हुआ कार्यकर्ता है। इसलिए पुराने लोगों को हमको नहीं भूलना चाहिए। हमारे जितने भी वरिष्ठ लोग हैं, मैं उनसे भी हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा कि अपने कार्यकर्ता का हमेशा सम्मान करें। जैसा भी है हमारा कार्यकर्ता, हमारा कार्यकर्ता सोने से तपा हुआ है, कांग्रेस से, बसपा से, सपा से और सबसे बेटर है, मैं कहता हूँ हमसे ज़्यादा बेटर कोई कार्यकर्ता है नहीं पूरे भारत में, विश्व में। विश्व में इसमें रिसर्च हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी अमेरिका के डेढ़ सौ स्टूडेंट रिसर्च कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के ऊपर कि कैसा कार्यकर्ता है, कैसे कब से लगा हुआ है, कब से लगा हुआ है, देखिए आप इसी स्थिति को। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी का मैं कार्यकर्ताओं को नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं और आपके माध्यम से संदेश देना चाहूँगा कि ये हम हिंदुस्तान के हैं, हिंदुस्तान हमारा है और भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से देश की सेवा करें, यही इतना ही कहते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
धन्यवाद।